नमस्कार दोस्तों, आपके बकरी ने या बकरे ने कुछ गलत चीज़ खाई है, जैसे ज़्यादा खुराक खाया है, किसी का बकरा घर में जो पका हुआ राइस होता है या कुछ अलग शिरा होता है या कुछ पकी हुई चीज़ खाता है, उसके बाद वो डाइजेस्ट नहीं कर पाता। कोई बकरा आटा खाता है गलती से, वो डाइजेस्ट नहीं कर पाता, उसके स्टमक में प्रॉब्लम हो जाता है स्टमक में। और दूसरी चीज़ है, वो जो खाया हुआ चीज़ वो बाहर नहीं निकाल पाता, उसके पेट के अंदर दर्द हो जाता है। उस कभी कभी उसको फूड पॉइजनिंग हो जाता है, कोई गलत चीज़ खा लेता है, कोई पॉइजन की वजह से वो खा भी नहीं रहा है, कुछ दो तीन दिन से ऐसी सिचुएशन क्रिएट होती है, ना वो कुछ जुगाली कर रहा है, ना कुछ मेंगनी कर रहा है, कुछ भी नहीं। ऐसे सिचुएशन में जानवर को किस टाइप की ट्रीटमेंट देनी चाहिए, इसके लिए आज का ये वीडियो मैं बना रहा हूँ। आप इस वीडियो को एंड तक देखो, आपको पूरा समझ में आएगा। एक तो जानवर जब खाता नहीं है या कुछ गलत चीज़ खाने की वजह से उसको स्टमक में वो अटक जाती है, वो बाहर नहीं निकल पाता, तो उस टाइम पे वो अंदर सड़ जाता है वो जो खाए हुई चीज़, और उसकी वजह से बॉडी के अंदर फूड पॉइजनिंग हो जाती है। जब फूड पॉइजनिंग हो जाती है तो उसके लिए ये जो आप देख रहे हैं दवाई मेरे हाथ में, इसका नाम है अक्टोकोल। ये अक्टोकोल दवाई, इसके ऊपर अगर डिटेल्स में डिस्क्रिप्शन में आप देखोगे तो इसके ऊपर लिखा हुआ है, मैं आपको दिखा देता हूँ इसके ऊपर क्या लिखा हुआ है। इसके अंदर एक्टिवेटेड चारकोल है, इसके अंदर चारकोल होता है और पॉइजनिंग, ब्लोट और टाइम्पनी इन्फेक्शन, मतलब ये जो गलत चीज़ खाता है, जैसे कोई कोई जानवर क्या होता है, कोई स्प्रे किया हुआ है कोई फार्मर में, कोई बाहर निकाल के मतलब उधर ग्रेजिंग के लिए बाहर लेके जाता है, उस टाइम पे अगर कुछ गलत चीज़ खा ली या कुछ कीड़ा वगैरह उसके पेट के अंदर चला गया या उसका पेट फूल गया या स्टमक में कोई इन्फेक्शन हो गया, तो उस टाइम पे आपने को ये दवाई पिलानी चाहिए। ये चारकोल की दवाई, इसके ऊपर आप देख सकते हो, इसको आप गाय, भैंस, घोड़ा, कुत्ता, बकरी, गाय सबको पिला सकते हैं। हर एक जानवर का डोज अलग अलग होगा। ये दवाई अगर आप देखोगे तो ये यू एन एक्स नाम की कंपनी की दवाई है, यू एन एक्स फार्मा बोल के कंपनी का नाम है। और इसका प्राइस जो है सेवेंटी फाइव रुपीज़ में, मतलब इतना ज़्यादा प्राइस नहीं है। इसका जब यूज़ करना है तो अपने को अच्छे से उसको शेक करना है, मतलब ऐसा हिलाना है, क्योंकि ये रेस्ट हो जाता है कभी कभी दवाई नीचे के साइड में, और ब्लैक कलर की दवाई इसके अंदर निकलेगी। पूरा ऐसे उसको शेक करके सिरिंज से आप आपके बकरे को पिला सकते हो। दूसरी चीज़ है कितना डोसेज देने का है आपको, कौन से जानवर को कितना देने का है। जैसे आप इसके ऊपर लिखा भी हुआ है, जैसे गाय भैंस को अगर पिलाना है तो एक से दो एम एल प्रति किलो वजन के हिसाब से, तो गाय भैंस का वजन ज़्यादा होता है, दो सौ से तीन सौ के जी वजन होता है, तो आपको अगर एक से दो एम एल पिलाना है तो ये सौ एम एल की बोतल है तो आपको दो बोतल इसको पिलाना पड़ेगा एक गाय को अगर पिलाना है तो। अगर भैंस की बात करेंगे तो उसको भी वही दो से एक से दो से तीन बोतल तक उसको पिलाना पड़ सकता है। भेड़ और बकरी को पिलाना है तो बकरी का वजन एवरेजली पैंतीस से पचास के जी के करीब होता है। जो बड़ा बकरा होता है उसका वजन भी पचास के जी या उसके ऊपर भी हो सकता है, तो उनको ये पचास एम एल तक आप पिला सकते हैं। और अगर आप दो टाइम अगर पैंतीस के जी का बकरा है तो उसको पचास एम एल पिलाया तो भी चलेगा, या पैंतीस एम एल पिला सकते हैं दो टाइम में, सुबह शाम में।
ऐसा अगर दो दिन पिलाया तो उसके बॉडी के अंदर जो भी इन्फेक्शन हुआ है, उसके बॉडी में जो भी स्टमक में प्रॉब्लम हुआ है, जो भी पॉइजनिंग हुआ है, वो उसका रिलीज़ हो जाएगा। अगर उसके बाद कभी कभी उसको अगर लूज मोशन लग गया तो उसको रुचामैक्स नाम का एक पाउडर मिलता है मार्केट में, वो भी पाउडर आप उसको खिला सकते हैं। ये एक्टोकोल पिलाने के बाद जब बकरा ठीक हो जाएगा, उसका बॉडी के अंदर का पूरा इन्फेक्शन निकल जाएगा। कभी कभी क्या होता है, जब ग्रेजिंग कर जाता है, कुछ गलत चीज़ खा जाता है तो स्टमक के अंदर अटक जाती है, वो ना बाहर मिंगनी से निकाल पाता है ना मुंह से निकाल पाता है। उस टाइम भी उसका पेट फूल सकता है या वो खाना पीना छोड़ सकता है, उसको बुखार भी आ सकता है। बकरा आगे के पैर आगे और पीछे के पैर पीछे करके बॉडी के ऊपर ट्रेस भी दे सकता है। उस सिचुएशन भी आप सिचुएशन में भी आप ये एक्टोकोल के नाम की दवाई उसको पिला सकते हैं। अगर इसके अंदर आपको कुछ डाउट रहेगा तो आप कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट करो, अपने इस चैनल को सब्सक्राइब करो, इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो। और दूसरी चीज़, आपको अगर हमारा टेलीग्राम ग्रुप और व्हाट्सअप ग्रुप ज्वाइन करना होगा तो उसकी लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी है, उसके ऊपर क्लिक करके भी आप हमारा ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो। अगर आपको ये दवाई बाई करने की है तो नज़दीकी मेडिकल स्टोर में मिल जाएगी, अगर नहीं मिली तो मैं इसका बाइंग लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डालने वाला हूँ, तो इसके ऊपर क्लिक करके भी आप इसको ले सकते हैं। Thank you everybody, thank you so much.